सब्सक्राइब करें मेरा चैनल सुपर टेकनोलजी लेटस्ट वीडियो के लिए बेल लाइकों दबाएं वेलकाम टॉ मैं चैनल सुपर टेकनोलजी मेरा नामन्दीप दुल्ट दोस्तों जूम के लेटर में बहुत सी वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ आप जूम प्ले लिस्ट में विजट करके देख सकते हूं दोस्तों डे बाए डे बहुत सारी चेंज़ ओर रही हैं में जूम में तो इसलिए मैं जूम के ने वर्दन के साथ न्यू वीडियो लेके आऊं जिसमें हम देखेंगे एस सबी देखने के लिए बढ़े रहे हूं वीडियो के end तक left phone को मैं admin phone यूज़ करूँगा means teacher phone यूज़ करूँगा right phone को मैं participant phone यूज़ करूँगा means student phone यूज़ करूँगा दोनों phones में zoom का install होना का परसरी है अभी हम यहाँ teacher phone से zoom को open करते हैं जैसे आप zoom को open करोगी तो आपके पास यहाँ पर 3 option शो होगी join meeting, sign up and sign in की दोस्तो अगर आप participant तो आप student तो आप join meeting पे क्लिक करके मीटिंग को जोईन कर सकते हों अगर आप teacher तो आपने sign up हो जा फिर sign in पे क्लिक करके zoom में sign in कर सकते हो दोस्तो अभी हम यहाँ पर quick process देखने वाले हैं की कैसे sign in करना आप ने sign in करना है अभी हम यहाँ पे Google के साथ sign in करें उसके बाद आपके पास email ID के लिए show हो जाएगी जो भी आपके phone में login है तो आपने click करने select करने email ID को जैसी आप select करोगे तो उसके बाद यहाँ पे next page open हो जाएगा आपने यहाँ पे अपने date of birth का year confirm करने and continue पे click कर देने उसके बाद आपने यहाँ दोस्तो अगर आप अपने school के भ्याप से sign in कर रहे हो तो आपने इसको take करना है otherwise आपने create account पे click कर देने हैं दोस्तो यहाँ पे आपका account create हो गया है account create होने के बाद यहाँ पे sign in हो जाएगा दोस्तो next time भी आप यहाँ Google के साथ sign in कर सकते हो जैसे zoom को open करोगे तो आपके पास यहाँ पे option चोगी new meeting join schedule share screen meet and chat meetings contact and setting की दोस्तो new meeting पे click करके आप new meeting स्टाड कर सकते हूं join पे click करके आप meeting को joign कर सकते हो अगर आप as a participant meeting को join करना चाहती हो schedule पर click करके आप meeting को schedule कर सकते हूं दोस्तों उसके बाद आपने यहाँ पर meeting की details enter कर दिनी है जैसे यहाँ पर मैं ride कर रहा हूँ super technology meeting उसके बाद आपने यहाँ पर date select करनी है कि आप किस date को meeting करना चाहते हूं उसके बाद आपने time set करना है कि आप कब से meeting start करना चाहते हूं दोस्तों अगर आप free version यूज़ कर रहे हूं तो आप more than 40 minute meeting को नहीं यूज़ कर सकते हैं तो अभी यहां पर मैं 10.40 तक कि इस meeting को schedule कर रहा हूं उसके बाद अपने set पे click कर दिने हैं अगर आप more than 40 minute meeting करना चाहते हैं तो आपको zoom को purchase करना पड़ेगा otherwise अगर आप more than 3 person हो तो आप meeting को 40 minutes से ज़्यादा run नहीं कर सकते हैं इसके लिटर में already video upload कर चुका हूं कि आपने कैसे pro version में upgrade करना है उसके बाद अगर आप इसे every day, every week, every two week, every month, every year schedule करना चाहते हैं तो आप schedule कर सकते हूं अगर आप PMI means person meeting ID के साथ meeting को schedule करना चाहते हैं तो आप इसके बाद next option यहां पर शूर यह security की दोस्तो अगर आप चाहते हो की meeting की security के साथ ही enter हो next option यहां पर शूर यह security की तो आप यहां पर शूर यहां पर शूर करके password change कर सकते हूं जब फिर आप waiting room को enable कर सकते हूं अगर आप waiting room को enable कर देते हों तो आप password को disable भी कर सकते हो next option यहां पर शूर यह meeting option की post की video on हो जब फिर off हो जब meeting start करें आप बाद में वीडियो को on जब फिर off कर सकते हो participant की video on हो जब फिर off हो advanced option पर क्लिक करके अगर आप चाहते हों की meeting से पहले ही participant meeting में जोइन कर जाएं means student meeting में जोइन कर जाएं तो आपने इसे enable कर दिने next option यहां पर शूर यह automatic record meeting की दोस्तो यह option आपको pro version में मिलेंगी free version में आप इसे use नहीं कर सकते next option यहां पर शूर यह add to calendar की तो meeting अपकी calendar में add हो जाएगी उसके बाद आपने done पे click कर देने है दोस्तो जैसे आप यहां done पे click कर देने हैं आपने whatsappore authors को open करने है जिसमें आप लिंक को share करना चाहते हूं दोस्तो आप किसी भी social media के दूँ Link को Share कर सकते हैं. आपने Long Press करने थंप से And यहां Paste पे Click कर दें हैं. जैसे आप Paste पे Click होगे and Send पे Click होगे तो आपका Meeting Link Student के साथ Share हो जाएगा. दोस्तों, दूसी तरव अभी हम यहां Student Phone से Zoom को Open करती है. आपने WhatsApp को Open करने. WhatsApp को Open करने के भाद आपने इस लिंक प्रिक करना हैं लेकिन उससे पहले आपके पास जूम का इंस्टॉर्ड़ होना का बरसी है दोस्तो अभी हम फिर से जूम में विजिट करते हैं जूम में विजिट करने के बाद जैसे आप यहां पर बैक पे क्लिकर होगे तो यहां पे option शोगी share screen की meet and chat की and meeting की अगर आप बाद में meeting को start करना चाहते हो तो आप यहां पे क्लिकर करके meeting को start कर सकते हूं अभी हम देखने वाले हैं कि meeting को कैसे start करना है next option यहां पे शोगर यह अपने meeting को schedule किया तो अपने meeting पे क्लिक करने के बाद यहां पर option शोगर यह start की send invitation की and edit की अगर आप बाद में meeting को edit करना चाहते हैं तो आपको यहां पर सभी meeting शोगर जाएंगे जो भी अभी तक आपने schedule किया तो अपने meeting के सामने जैसे आप यहां उस लिंक पे क्लिक करोगे तो यहां पर आपके पास option शोगी ब्रॉजर चूज करने की तो अपने ब्रॉजर को चूज करना है अगर आप meeting को कुछ जोइन करने में प्रावब्म आरे तो इस के लिए वीडियो अप्रोड कर चुको दोस्तों जैसे आप यहा चूज को एड्मेट करेगा तो स्टूज की यहां पर meeting start हो जाएगी तो यहां पर स्टूज की meeting join हो जाएगी दोस्तों अभी यहां पर teacher के पास microphone को on जा फिर off करने की option है तो आप यहां पे क्लिक करके आप वीडियो को enable job with disable कर सकते हैं यहां पर क्लिक करके आप शेयर कर सकते Microsoft, OneDrive, Google Drive, Box, Photo, Document, Web URL, Bookmark, Screen, Camera, Share Whiteboard दोस्तों इन सभी के लेटिन मैं अल्रेडी वीडियो अप्रोड कर चुक हूँ आप मेरी चैनल पे Zoom Playlist में वेजड करके देख सकते हूँ Next option यहाँ पे शो हो रही है participant की जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्लिक करके आपके पास सभी participants के list यो हो जाएगी तो आपको खुद का name show का host का यहाँ पे क्लिक करके आप raise hand कर सकते हूँ अपने आपको rename कर सकते हूँ bottom पे यहाँ पे option show हो रही है ask to start video की तो आप अपने student को video start करने के लिए भी बोल सकते हूँ जैसे student क्लिक करेगा तो यहाँ पे camera के साथ video start हो जाएगी next option यहाँ पे show हो रही है stop video की आप video stop कर सकते हूँ chat की आप direct chat कर सकते हूँ make host की आप student को host मना सकते हूँ participant को आप host मना सकते हूँ अगर आपने participant को host मना दिया है उसके बाद आपके पास जो भी host के power है वो सभी loss हो जाएगी तो सभी controls पाटिसमेंट के पास चले जाएगी rename पे क्लिक करके आप student को rename कर सकते हूँ waiting room में put कर सकते हूँ and अगर आप class से remove करना चाहते हो तो आप meeting से remove कर सकते हूँ next option यहां पे शो हो रही है invite की तो आप यहां पे क्लिक करके भी meeting में invite को रवा सकते हूँ mute all पे क्लिक करके आप सभी students को mute कर सकते हूँ दोस्तों यहां पे option शो हो रही है allow participant to unmute themself अगर यह option enable है तो student अपने आपको unmute कर सकते हैं अभी यहां प배 द्मीची करें तो अभी यहां पको अभी यहां पर student अपने आपको डनमीउट नहीं कर पाएंगी जब तक teacher student को permission नी देगा teacher permission देने के लिए его three dots पे क्लिक करेंगा three dots पे क्क करके ask all to unmute पे क्लिक करके student को अनमीट करने के लिए बूल सकता है जैसे पिर पर्टेकुल स्टूटेंट को unmute करनी के लिए Ask To Unmute पे क्लिक करके पर्टेकुल स्टूटेंट को भी आप unmute कर सकते हूँ दोस्तो next option यहाँ पे show हु रहIE है more की दोस्तो Elder Top पे क्लिक करके आप speaker का mode चेंज कर सकते हूँ camera को switch कर सकते हूँ जैसे आपने meeting का time fix किया 10.20 जो भी 5 minutes के बाद आप meeting को log कर सकते हो उसके बाद आपके पास request भी निशो होगी जो भी student meeting में join करना चाहेंगे अगर आपने meeting को log कर दिया है waiting room को आप enable जा फिर disable कर सकते हो अगर आप इसको disable कर देते हो director students आपकी meeting में enter होते चले जाएंगे आपको disturbance भी नहीं होगी hide profile pictures दोस्तो अगर आप अपने participants की profile pictures को hide करना चाहते हो तो आप इस option पे click करके इसे enable कर सकते हो screen sharing अगर आप participants को allow करना चाहते हो screen sharing के लिए तो आप इस option को enable कर सकते हो otherwise आप इस option को disable कर सकते हो दोस्तो as a teacher आपको इस option को disable करना चाहिए क्योंकि कई बार students miss wave करते हैं and यहां पे कुछ share करते रहते हैं जा फिर marking भी करते रहते हैं अगर आप students को share screen की option को allow करते हो तो आप इस option को disable लगना है दोस्तो next option जहां पे show हो रही है चैट की students किसी के साथ भी चैट ना कर पाएं तो उसके लिए आपने no one पे क्लिक करने students host and co host के साथ चैट कर पाएं तो आपने इस option को enable करने students सभी के साथ chat कर पाएं तो आपने इस option को enable करने students किसी के साथ directly chat कर पाएं तो आपने इस option को disable enable रखने दोस्तों कई बार students एक दूसरे के साथ chat करते रहते हैं तो आपने इस host and cohost को आप्शन को enable लखने हैं next of यहाँ पर शोरी है start video की अगर आप चाहते हूं कि students अपनी video खुल start कर सकें तो आपने इस option को enable कर दिने otherwise इसे disable कर दिने next of यहाँ पर शोरी है rename की दोस्तों अगर आप इस option को enable कर दोंगे तो student अपने आपको rename करके दूसरे के नाम के साथ miss wave करते हैं class में तो आपने इस option को disable लखना है अभी जैसे मैं यहाँ participant पर क्लिक कर रहूं as a student तो यहाँ पे मेरे पास option नहीं है rename की तो अगर जैसे मैं इसे enable कर देता हूं तो यहाँ पर rename की option enable होगी है तो मैं अभी यहाँ पर name change कर सकता हूं तो आपने as a teacher इस option को disable लखना है दोस्तों अगर आप चाहते हो कि student अपने आपको unmute कर पाएं तो आप नहीं इस option को enable कर देना है अगर आप इसे disable कर देगे तो student अगर आप इस option को click कर देता हो तो student की सभी activities suspend हो जाएंगी जैसे अभी यहाँ पर मैं click कर ओं तो यहाँ पर सभी activities suspend हो जाएंगी students की खुद participant की भी इस activities यहाँ पे suspend होगी है तो अभी यहाँ पर student अपने आपको unmute नहीं कर पाएंगे camera नहीं enable कर पाएंगे जब तक teacher students को permission नह पे teacher खुद को भी unmute करना पड़ेगा, खुद की वीडियो को भी unmute करना पड़ेगा, और दोस्तो आप more पे click करके, security पे click करके, students की video को allow कर सकते हूं, unmute करने को allow कर सकते हूं, उसके बाद ही student अपने आपकी video को on कर सकते हैं, and microphone को उसके बाद ही enable कर सकते हैं, otherwise students यहाँ पे microphone को enable नहीं कर सकते हैं, दोस्तो next option यहाँ पे show रही है, more के under chat की, आप यहाँ पे click करके students के साथ chat कर सकते हूं, तो student भी आपके साथ यहाँ पे chat कर सकते हैं, दोस्तो अगर यहाँ पे everyone की option है, तो कोई भी किसी के साथ chat कर सकता है, जैसे यहां पे message हो गया and student भी यहां more पे click करके teacher के साथ यहां पे chat कर सकते हैं और दोस्तो अगर आप सिर्फ किसी particular student के साथ chat करना चाहते तो आप किसी particular student के साथ भी chat कर सकते हूं अगर आप everyone की option को disabled call चुके हो already तो student एक दूसरी के साथ chat नहीं कर पाएंगे जैसे अभी यहां पे मैं आपको show कर रहा हूं जैसे आप यह security पे click करोगे तो chat with no one पे show हो रहा है अगर आप everyone पे click कर दोगे तो student भी एक दूसरी के साथ chat कर सकते हैं तो यह depend हा कि आपने इस option को enable करना है जा फिर आपने इस option को disable करना है next often यहां पे show है meeting setting की meeting setting पे click करके आप meeting topic को change कर सकते हूं अगर आप चाहते हूं कि during entry students या participants mute रहे तो आप इस option को enable कर सकते हूं play join and leave sound आप इस option को enable disable कर सकते हूं always show meeting controls तो यहां पे तो आपकी इस option को enable ya bisable कर सकते हूं show name when participant join तो आप इस option by enable disable कर सकते हूं show non video participants show my video in gallery view अगर आप चाहते हूं कि आपकी video gallery view में show हो तो आप इस option नेबल jak disable कर सकते हो stop incoming video दोस्तो अगर आप चाहते हो कि students की एक दूसरे को video ना show सिर्फ आपकी वीडियो पर्म स्टुजेंट को आपको चूर्ण फूर्ट हो तो आप ने इस वाप्षिन को अनेबल कर देने दोस्तो जैसी आप यहां में स्क्रीन से राइट पर क्लिक करो तो आपको यहां पर चुछी वीडियो शो हो जायेगी गैलरी में और दोस्तों अगर आप यहां पे more than 4 students तो यहां पे आपको स्कीन होती रहेंगी तो आपको यहां पर सभी students की video शो होती रहेंगी गैली mode में दोस्तों left पे स्वैब करके आप यहां पर tap to speak के अंडर कोई मैसे leave कर सकते हूं सेफ ड्राइविंग मोड के अंडर दोस्तों दूसरी तर्फ स्टूटेंट के पास भी यहाँ पे सेम ऑप्शन जो हो रही है मूट अन्मूट की स्टॉप की शेर की अगर टीचर ने स्टूटेंट को शेर की ऑप्शन को अनेबल किया लेकिन अभी टीचर ने मीटिंग को लॉग कर रखा है तो यहाँ पे आप इनवाट भी नहीं कर सकते मोर पे क्लिक करके स्टूटेंट्स टीचर के साथ या फिर अदर स्टूटेंट्स के साथ चैट कर सकते हैं यहाँ पे सभी की लिस्ट शो हो जाएगी तो उसके बाद नेक्स्ट अप्शन यहाँ पे शो हो रही है मीटिंग सैटिंग की मीटिंग सैटिंग पे क्लिक करके यहाँ पे आप आलवेज शो मीटिंग कंट्रोल पे क्लिक करके आपको यहाँ पे सभी कंट्रोल शो होते रहेंगे आपको किसी अधर पार्टिस्पेंट की वीडियो शो नहीं होगी इससे आपका डाटा कंजंप्शन कम होगी शो माई वीडियो इन गैलरी विव आप इन ऑप्शन को डिसेबल जा फिर नेबल कर सकते हूं दोस्तों यहां पर जो होगी। आपको आपको उस्तारे इमोजी वीडियोय हो जायेंगे जैसेátब कर सकते हो। सकते हों आप मीटिंग को लीव कर देती हो तो आपकी मीटिंग में कोईभी participant admin बन सकता है अगर आप मीटिंग end for all कर दोगे तो सभी end से meeting end हो जाएगी जैसे अभी यहां पर में मीटिंग को end कर रहा हूं दोस्तो अगर आपकी जूम जा किसी other education क्वेरी हैं जब किस्जाशन है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए मैं आपके कमेंट कर अप्लाइए करूंगा थेंक यू फॉर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल पो लेटेस्ट अपडेट्स